Welcome back students. Today we are going to continue our mathematics series. हम इस सीरीज में अभी तक की नाइन वीडियोस ला चुके हैं with ten questions in each video. ये क्वेश्चंस बिल्कुल भी आपको सिर्फ Railway Group-D के लिए हेल्पफुल नहीं रहेंगे, आने वाले सभी exams के लिए आपको ये क्वेश्चन जरूर सॉल्व करने चाहिए। बहुत अच्छी आपको इसमें प्रैक्टिस कराई जा रही है, आपका रिवीजन भी बहुत अच्छे से हो जाएगा। हमारे यूट्यूब चैनल AANKALAN को सब्सक्राइब करें, उसमें आपको सभी वीडियोस मिल जाएंगी। और गूगल प्ले स्टोर से AANKALAN APP को डाउनलोड करने पर आपको और भी टेस्ट सीरीज मिल जाती हैं। और अगर इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो वो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम लिंक दे रखा है, वहां मिल जाएगी। Let's see today's questions. Five women can do a piece of work in six days, while ten boys can do a work in five days. पांच महिलाएं किसी काम को छह दिन में पूरा करती हैं, जबकि छह लड़के, दस लड़के इसी कार्य को पांच दिन में कर सकते हैं। In how many days five boys and three women can do it. पांच लड़के और तीन महिलाएं इस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे? ये टाइम एंड वर्क वाले क्वेश्चन है, ये बहुत पूछे जाते हैं exams में। सीधा एक फॉर्मूला होता है, जब भी आपको टोटल वर्क निकालना हो तो हमारा एक फॉर्मूला होता है कि मैन जितने भी उसमें लोग लगे हुए हैं इनटू डेज, ये हो जाता है वर्क का फॉर्मूला। इसका मतलब क्या है कि अगर दस लोग हैं वो जितने दिनों में काम कर रहे हैं, ऐसे ही और कितने लोग हैं वो कितने दिन में काम कर रहे हैं। एम वन डी वन बराबर एम टू डी टू। इस फॉर्मूले से आपको टाइम एंड वर्क के सारे क्वेश्चंस निकल जाते हैं। यहाँ सबसे पहले दे रखा है पांच महिलाएं हैं तो फाइव वुमेन हो गया, फाइव डब्ल्यू। और पांच महिलाएं कितने दिन में काम करिए, छह दिन में, multiply six is equal to. दूसरी कैटेगरी में हमारे पास फाइव टेन बॉयज, तो एम टू की जगह अब आदमी कौन है, टेन बॉयज हैं और उन्हें कितना टाइम लग रहा है, उनको फाइव डेज लग रहे हैं। इससे हमारा डब्ल्यू और बी में एक रिलेशन निकल आएगा, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, कितना बचेगा इधर, ये बचेगा थ्री डब्ल्यू बराबर फाइव बी के, यानी कि तीन महिलाओं के बराबर का काम पांच लड़के कर रहे हैं। ये क्वेश्चन हम आगे यूज करते हैं। पूछा क्या गया था कि पांच लड़के और तीन महिलाएं टोटल कितने दिनों में करेंगे काम। तो हमें इस तीन महिलाओं की जगह हम क्या रख देंगे, फाइव बी रख देंगे। यहाँ पर फाइव और फाइव कितना हो गया, टेन बी, यानी अब वो काम इतना ही होगा जितना दस लड़के करेंगे टोटल काम। इसमें जो बॉय है, एक बॉय को कितना दिन लग रहा है, आप यहाँ से समझो, जब टेन बॉयज थे, क्वेश्चन में ही दिया हुआ है सब कुछ, तो उन्हें पांच दिन लग रहे थे, तो एक बॉय को कितना दिन लगेगा, फाइव अपॉइंट टेन। वही चीज हमें यहाँ रखनी है। जब मैं यहाँ फाइव अपॉइंट टेन से मल्टीप्लाई करूंगी, टेन से टेन कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा सिर्फ फाइव बाय, यानी कि टोटल इन लोगों को काम करने में पांच दिन का टाइम लगेगा।
ये है आंसर। सबसे पहले क्या किया, एम वन डी वन बराबर एम टू डी टू ले लिया, उससे मैंने लिख दिया कितनी महिलाएँ कितने दिनों में करती हैं और कितने लड़के कितने दिनों में करते हैं, उसे की इक्वेशन बनाई। फिर जो पूछा गया था कि हमें कितनों का निकालना है, पाँच लड़कों का और तीन महिलाओं का निकालना है, उस इक्वेशन में इसे पुट किया तो टोटल आ गया कि हमें दस लड़के के बराबर का काम देखना है। अब फिर हमने निकाला कि एक लड़के को कितना दिन लगता है, वापस से वो उसी में जाकर इक्वेशन में, तो ये हमारा आ गया टोटल इस काम को करने में पाँच दिन लगते हैं। समीर और आनंद की वर्तमान आयु क्रमशः फाइव इज टू फोर के रेशो में है, यानी कि समीर और आनंद जो है उनकी प्रेजेंट एजेस जो हैं उनका रेशो दे रखा है हमें फाइव इज टू फोर। उनकी आयु का अनुपात क्रमशः ग्यारह और नौ हो जाएगा तीन वर्ष के बाद, थ्री इयर्स हेंस, आज से तीन साल बाद उनका रेशियो हो जाएगा इलेवन इज टू नाइन। यह हमें बताना है आनंद की प्रेजेंट एज कितनी है। एज वाले क्वेश्चंस तो बहुत इजी होते हैं। सबसे पहले आपको जो दे रखा है वो लिखते रहो। समीर और आनंद की प्रेजेंट रेशियो कितना दे रखा है, फाइव इज टू फोर, यानी समीर की एज कितनी हो गई फाइव एक्स, अलग अलग हम कर लेंगे, और आनंद की हो गई फोर एक्स। अब कहा है आज से तीन साल बाद, तो थ्री इसमें ऐड कर देंगे, समीर में भी प्लस थ्री करेंगे और आनंद में भी प्लस थ्री करेंगे। समीर की एज कितनी दे रखी थी प्रेजेंटली फाइव एक्स और आनंद की दे रखी थी फोर एक्स। ये ध्यान रखना, रेशो जब भी अलग होता है तो एक ही चीज से मल्टीप्लाई होती है, एक्स और एक्स। अच्छा, तीन साल बाद इनका रेशो कितना हो जाएगा इलेवन इज टू नाइन। समीर का है ग्यारह और इसका है नौ। अब हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे इनकी, ये नाइन इन दोनों से थ्री और फाइव से मल्टीप्लाई होगा, इधर ये इलेवन थ्री और फोर से मल्टीप्लाई होगा। जब आप इसको पूरा सॉल्व करोगे तो आंसर आ जाएगा बहुत सिंपल तरीके से x बराबर सिक्स के। जब x सिक्स के है तो देख लो किसकी है, अगर समीर की पूछी होती तो फाइव इंटू सिक्स थर्टी होती, आनंद की पूछी तो four into six twenty four years आ जाएंगी। If A is the remainder when three to the power six eight one two four is divided by five, यानी कि जब हम इस संख्या को थ्री की पावर सिक्स एट वन टू फोर को पाँच से जब हम भाग देते हैं तो शेषफल जो बचता है रिमाइंडर वो कितना है ए। ऐसे ही बी जो हमारा रिमाइंडर है, बी शेषफल कब बचता है, जब फोर की पावर थ्री नाइन टू को हम डिवाइड करते हैं सिक्स से। हमें बताना है what is the value of two A minus B. ये क्वेश्चन देखने में आपको डिफिकल्ट लग रहा होगा, लेकिन आपको पूरी पावर नहीं निकालनी है। इसमें मेथड चलता है यूनिट डिजिट वाला, आखिरी के डिजिट।
Three to the power six eight one two four से हमें मतलब नहीं है, हमें सिर्फ उसकी आखिरी डिजिट देखनी है, उस पावर की क्या है, फोर। थ्री की पावर फोर कितना होता है, तीन को चार बार मल्टीप्लाई करना है, नाइन आ जाएगा दो बार मल्टीप्लाई करके, नाइन और नाइन एटी वन, तो इसकी यूनिट डिजिट के हिसाब से ये आ गया एटी वन। और हमें क्या कहा था, ये पूरा नंबर जब पाँच से भाग देते हैं तो रिमाइंडर होता है ए। आप एटी वन को फाइव से डिवाइड करोगे कितना रिमाइंडर आ जाएगा, वन। ए की वैल्यू आ गई है वन। अब बी का देखते हैं, फोर की पावर थ्री नाइन टू, इसमें भी हम आखिरी डिजिट देखेंगे, इसे बोलते हैं यूनिट डिजिट। फोर की पावर टू कितना होता है, सिक्सटीन होता है। सिक्सटीन को किससे डिवाइड करना था, छह से भाग देना था, तो जो रिमाइंडर बचता है वो होता है बी। कितना बचेगा यहाँ पे रिमाइंडर, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो रिमाइंडर बच जाएगा फोर। मेरे पास दोनों वैल्यू आ गई, ए आ गया वन, बी आ गया फोर। पूछा क्या था, टू ए माइनस बी, तो टू और ए को हम मल्टीप्लाई करेंगे, टू वन ज़ा two minus four, two minus four कितना हो जाएगा, माइनस का two. This is your answer. A man and a woman working together can do a certain work in 18 days. एक पुरुष और एक स्त्री, जब ये दो ही लोग काम करते हैं तो उन्हें 18 दिनों में काम पूरा करना होता है। Their skills in doing the work are in the ratio, यानी उनकी एफिशिएंसी, उनकी क्षमता कितनी है, थ्री इज टू टू, टू की है, उनकी जो दक्षता है उसका रेशियो दे रखा है थ्री इज टू टू। कितने दिन लगेंगे अगर वो महिला अकेले काम करती है तो? पहले मैं बता दिया टोटल काम कितना है, यहाँ से पता लग जाएगा अट्ठारह दिन में उसे पूरा करना है। फिर उनकी क्षमताओं का रेशियो दे दिया और अकेली महिला का हमें बताना है। सबसे पहले इन दोनों की दक्षता दे रखी है। रेशियो में जब भी आप किसी चीज को लिखते हो, सबसे पहले जैसे मैन है और वुमेन है, तो इनकी दक्षता कितनी दे रखी है, थ्री इज टू टू। किसी भी रेशियो को अलग करने का तरीका ये होता है, सपोज अकेले मैन का निकालना है तो थ्री ऊपर रखो और नीचे थ्री प्लस टू कर दो। ऐसे ही खाली वुमेन का निकालना है, महिला का, तो वुमेन के सामने कितना है, टू है ना, टू पर रखो और नीचे कितना हो जाएगा, थ्री प्लस टू फाइव। ये तो आ गया अकेले महिला की कितनी दक्षता है। अब दोनों एक साथ कितने दिनों में काम पूरा करते हैं, जो भी हमारा टोटल वर्क होता है वो पूरे हमेशा दिन के रेसिप्रोकल होता है, यानी कि जितने ज़्यादा दिन होंगे उतना, जितना ज़्यादा काम होगा। जैसे क्या होता है यहाँ पे ये 18 आपको क्या दे रखा था, 18 डेज है, तो आपको वर्क निकालना है, तो वर्क के लिए 18 ऊपर नहीं लिखा जाएगा, ये रेसिप्रोकल में आएगा, अपॉन में आ जाएगा वन अपॉन एटीन। बस इसे सॉल्व कर लो, कितना आ जाएगा वन अपॉन फोर्टी फाइव। और जैसा कि मैंने बताया कि ये रेसिप्रोकल में है, वर्क के सामने 45 नीचे आ रहा है ना, इसका मतलब यही ऊपर आ जाएगा। डेज कितने हो जाएंगे, उसको 45 दिन लगेंगे। मैन, और ये जो वर्क वाले क्वेश्चन होते हैं टाइम एंड वर्क, इसमें यही इसका सिंपल तरीका होता है कि जितने भी डेज हैं उसको पहले अपॉन में लिख लो वर्क निकालने के लिए, और जो आंसर आए उसको फिर ऊपर ले आओ, वो आपके नंबर ऑफ डेज निकल आएंगे।
Twenty men can do a piece of work in eighteen days. बीस लोग एक काम को अट्ठारह दिन में खत्म कर देते हैं। ये तो उनकी पूरी आपको इससे टोटल वर्क पता लग गया। Now they work together for three days. तीन दिन काम करने के बाद फाइव मैन ज्वाइंड देम, उनके साथ पांच और आदमी शामिल हो जाते हैं। तो कितने और दिनों में वो कुल समय पूरे काम को पूरा कर लेंगे। टोटल वर्क कितना है मेरे पास? बीस आदमी किसी काम को अट्ठारह दिन में पूरा, ट्वेंटी इंटू एटीन, ये आ गया मेरे पास टोटल वर्क। ये आ जाएगा थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी। अब सबसे पहले तीन दिन तक तो खाली कितने लोगों ने काम किया? तीन दिन तक बीस लोगों ने काम किया है। तो बीस और काम कितना किया उन्होंने? तीन दिन तक, यानी कि कितना काम कर लिया उन्होंने? साठ काम कर लिया है। अभी कितना काम बच रहा है? रिमेनिंग वर्क करने के लिए तो है ना पांच और लोग, तीन सौ काम बच रहा है इसमें, three hundred work is left. Three hundred तो मेरा वर्क बच रहा है। और मैन कितने हो चुके हैं? ट्वेंटी फाइव हो चुके हैं। फॉर्मूला बताया था पहले क्वेश्चन में कि वर्क का फॉर्मूला कितना होता है? एम इंटू डी, यानी जितने आदमी हैं इंटू जितना दिन उन्हें लग रहा है, वही यहाँ पे लगेगा कि टोटल आपको डेज निकालने हैं। तो कितना हो जाएगा? वर्क अपॉन मैन, इसे डिवाइड करोगे आंसर आ जाएगा ट्वेल्व डेज। आप ये क्वेश्चन साथ साथ सॉल्व करते चले, कोई भी क्वेरी आती है तो आप उसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आपको फीडबैक जरूर मिलेगा। और इस वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। Find the maximum number of students among them one thousand and one pens and nine hundred and ten pencils can be distributed in such a way that each student gets the same number of pens and pencils. क्या क्वेश्चन है? विद्यार्थियों की हमें अधिकतम संख्या ज्ञात करनी है। ये ध्यान रखना, मैक्सिमम यानी अधिकतम है, जिनमें एक हजार एक पेन और नौ सौ दस पेंसिलें इस प्रकार से बांटी जाएं कि प्रत्येक को मिले पेन और पेंसिलों की संख्या बराबर हो। एचसीएफ और एलसीएम वाले क्वेश्चंस आपने किए होंगे। एचसीएफ इसका एक बार पहले भी मैंने ऐसे क्वेश्चन कराया था जहां भी ये मैक्सिमम पूछा गया है, तो हम एचसीएफ निकालते हैं क्योंकि एचसीएफ का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। इसका मतलब वन थाउजेंड एंड वन का आप एलसीएम लोगे और नाइन हंड्रेड एंड टेन का आप एलसीएम लोगे, सॉरी एचसीएफ लोगे। इन दोनों का जब एचसीएफ लोगे तो आपको पता लग जाएगा वो कौन सा, जो भी इनका एचसीएफ है वही मैक्सिमम नंबर है। ये आपका सेवन से जाएगा one four three times and then ये आपका इलेवन से जाएगा थर्टीन टाइम्स। ऐसे ही ये नाइन हंड्रेड एंड टेन है, ये सबसे पहले टू से जाएगा four fifty five times, then five से जाएगा ninety one times and ninety one जाएगा सेवन से थर्टीन टाइम्स।
क्या आपको इसमें एचसीएफ मिलेगा जो दोनों में कॉमन है? एक तो सेवन और थर्टीन, ये दोनों में कॉमन है, तो सेवन थर्टीन ज़ा नाइन्टी वन, यानी नाइन्टी वन आपका एचसीएफ है और नाइन्टी वन ही इसका मैक्सिमम नंबर है जिसमें वो बराबर बांटी जाएंगी। A cloth merchant sold half of its cloth at forty percent profit. एक कपड़े का व्यापारी है, उसने कपड़ों को इस तरीके से बेचा है कि जो सबसे पहले फिफ्टी परसेंट जो उसके कपड़े हैं आधे, वो तो उसने चालीस परसेंट प्रॉफिट पर, लाभ पर बेच दिए। अब जो बचे उसके आधे कपड़े हैं उसका फिर से इसने दो हिस्से किए, उसका आधा तो उसने चालीस परसेंट लॉस पर किया। ध्यान रखना इस चीज़ को कि किस तरीके से किया है। और जो बाकी का बचा हुआ है वो उसने सीपी पर बेचा है, कॉस्ट प्राइस पर। तो हमें ये बताना है यानी क्रय मूल्य पर हमें बताना है इस पूरे में उसको क्या टोटल प्रॉफिट या लॉस हुआ है। सबसे पहले जो फिफ्टी परसेंट है वो जो उसने फिफ्टी परसेंट जो उसका कपड़ा था वो तो उसने बेचा हंड्रेड परसेंट, फोर्टी परसेंट प्रॉफिट पर। यानी मैं मान लेती हूँ सपोज कि पहले मेरी टोटल कपड़े की लंबाई कितनी थी, कॉस्ट कितनी थी उसकी, हंड्रेड रुपीज़ थी। हंड्रेड रुपीज़ इसलिए लिया है क्योंकि इसका जो सबसे पहले आधा हिस्सा यानी पचास परसेंट जो उसका पचास रुपये है उस पर तो उसे हो रहा है चालीस परसेंट प्रॉफिट। मैंने ये बात आपको कई बार बताई है कि चालीस परसेंट प्रॉफिट हो या चालीस परसेंट इंक्रीमेंट हो, बढ़ोतरी हो, तो चालीस को सीधे प्लस कर दो हंड्रेड में, वन फोर्टी अपॉन हंड्रेड हो गया। जो बचा हुआ फिफ्टी है उसके फिर से इसने दो हिस्से किए, उसका आधा यानी पच्चीस उसने बेचा है चालीस परसेंट लॉस पर। अगेन हम हंड्रेड में से माइनस करेंगे चालीस को, यह गया सिक्सटी परसेंट। और जो फिर से बचा हुआ पच्चीस है वो उसने कॉस्ट प्राइस पे ही बेचा है, वो एज इट इज ही रहेगा। बस आपको इन सबको प्लस करना है। ये बहुत इजीली सब कैंसिल आउट हो जाएंगे और आपको आंसर मिल जाएगा इसमें hundred and ten. Hundred and ten का मतलब क्या है, हंड्रेड से ये ऊपर या नीचे ये देखना होता है। ये क्या है, टेन परसेंट प्रॉफिट। यही आंसर अगर नाइन्टी होता तो यानी क्या होता, टेन परसेंट लॉस। आपको बहुत सिंपल करना होता है प्रॉफिट एंड लॉस, हंड्रेड के रेस्पेक्ट में देखो कितना ऊपर या नीचे है, तो आंसर आ जाएगा ten percent.
The sum of three numbers is 116. The ratio of second to first number. तीन हमें संख्याएं दे रखी हैं, उनका योग तो 116 है, दूसरी और तीसरी संख्या का अनुपात है नाइन इज टू सिक्सटीन, जबकि पहली और तीसरी का है वन इज टू फोर। हमें बतानी है दूसरी संख्या क्या है। जब भी आपको ऐसे दे रखा हो, यानी आपको सपोज ऐसे करो एन वन, पहली और तीसरी संख्या का एन वन और एन थ्री का रेशियो आपको दे रखा है वन इज टू फोर। दूसरी और तीसरी संख्या का एन थ्री, मतलब, अ, एन थ्री ऐसे समझ लो, चलो N two upon N three कितना दे रखा है?
नाइन अपॉन सिक्सटीन। इसका मतलब क्या हुआ, एन थ्री की वैल्यू अगर मैं लिखूं पहले तो वो हो जाएगी सिक्सटीन और एन टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी नाइन। ये मैं आपको इजी करने के लिए इस तरीके से लिख रही हूँ। इसे क्या है, आप देखोगे N three N three common है दोनों में, इसलिए बीच में आ गया। लेकिन ऊपर वाला अगर ये एन वन और एन थ्री जो है इसको अगर मैं फोर से मल्टीप्लाई कर दूंगी तो नंबर सेम हो जाएंगे, यहाँ सिक्सटीन आ जाएगा एन थ्री, तो मेरे पास टोटल रेशो कितना निकल आया, एन वन तो आ गया मेरे पास फोर, वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा फोर, एन टू आ गया नौ और एन थ्री कितना हो गया सोलह। पूछा क्या गया था, ये तो तीनों के रेशियो आ गए हैं। अब पूछा क्या गया था आपसे सेकंड नंबर एन टू की वैल्यू कितनी होगी, रेशियो कई बार बताया मैंने, जो नंबर निकालना है वो ऊपर आएगा और अपॉन में तीनों को ऐड करके कितना हो जाएगा नाइन अपॉन ट्वेंटी नाइन। किसका, जितना इनका योग था एक सौ सोलह का, इसे कैंसिल आउट करोगे आंसर आ जाएगा thirty six. If the product of two numbers is three hundred and twenty, दो नंबरों की, दो संख्याओं का गुणक तो तीन सौ बीस है and the ratio is one is to five, उनका अनुपात दे रखा है। What is the difference between the squares of these two numbers, इन दोनों संख्याओं के वर्गों के बीच का अंतर क्या है, यानी x और y हम दो नंबर मान लेते हैं। सबसे पहले x और y का जो मल्टीप्लिकेशन है वो कितना है 320, प्रोडक्ट हो गया, और x अपॉन y इसका जो रेशियो है वो कितना है वन अपॉन फाइव। इससे मेरी x की वैल्यू आ जाएगी, ये क्या आ जाएगा इससे कि y बराबर है फाइव एक्स के, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, y की ये वैल्यू इसमें रख दो यहाँ पर, तो ये आपका आ जाएगा y से मल्टी, y की जगह फाइव एक्स रख दिया तो फाइव एक्स का स्क्वायर बराबर थ्री हंड्रेड एंड ट्वेंटी के, फाइव से चला जाएगा सिक्सटी फोर टाइम्स और सिक्सटी फोर हमें स्क्वायर रूट आ जाएगा इसका, यहाँ से देखना है किसका होता है, ये एट का होता है, तो x की वैल्यू आ गई एट। अगर x एट है तो y कितना हो जाएगा, फाइव से मल्टीप्लाई कर दो यहाँ के हिसाब से, y आ जाएगा फोर्टी। दोनों की संख्याओं का ये पूछा था आपसे कि दोनों को स्क्वायर करके जब माइनस करेंगे, यानी फोर्टी का स्क्वायर माइनस एट का स्क्वायर, या तो आप दोनों के स्क्वायर निकालो और फिर माइनस करो। एक सिंपल तरीका क्या होता है मैं आपको बताऊं, A square minus B square, ये फॉर्मूला देखा होगा, ये ही इसमें लग जाएगा, ए प्लस बी और ए माइनस बी, यानी एक बार चालीस प्लस आठ कर दो, कितना आ जाएगा अड़तालीस। ये तब आसान पड़ता है जब किसी बड़े नंबर का वर्ग आपको निकालने ना चाहते हो, आप चाहते हो डायरेक्ट हो जाए, तो A plus B A minus B इनको मल्टीप्लाई, यानी forty plus eight forty eight multiply forty minus eight thirty two, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, आंसर आ जाएगा फिफ्टीन थर्टी सिक्स।
If the numerator of a fraction is increased by 250%, यदि एक भिन्न के अंश को 250 प्रतिशत की वृद्धि की जाती है और denominator is increased by 400 percent, जबकि उसके हर में 400 प्रतिशत की वृद्धि होती है। The resultant fraction is seven upon nineteen, तो जो भिन्न है वो सात अपॉन उन्नीस हो जाता है। हमें बताना है what is the original fraction, मूल भिन्न क्या था। हम मान लेते हैं ऐसे क्वेश्चन में original fraction x upon y. अब क्वेश्चन हमें दे रखा था इसका जो 250 प्रतिशत इंक्रीज हो रहा है, 250 प्रतिशत किसमें इंक्रीज होगा, पहले भी बताया हमेशा प्लस या माइनस करना हो तो 100 में करते हैं परसेंटेज के केस में। तो यानी कि ये हो जाएगा x का 350 अपॉन 100, क्योंकि 350 परसेंट है तो अपॉन 100। ऐसे ही y में कितनी वृद्धि हुई है, y में 400 परसेंट, चार सौ किसमें बढ़ेगा, 100 में बढ़ेगा, तो हो जाएगा 500 अपॉन 100। 100 से 100 कैंसिल हो जाएगा, ये फाइव से कैंसिल हो जाएगा, ऊपर सेवन ऊपर नीचे टेन, लेकिन ये हमें पूरा फ्रैक्शन किसके बराबर दे रखा था, सेवन अपॉन नाइनटीन के। तो इससे आपका x और y निकल आएगा, x अपॉन वाई बराबर हो जाएगा, इधर तो सेवन अपॉन नाइनटीन है और यहाँ पर क्या बचा आपका, यहाँ बचा आपका सेवन अपॉन टेन, सेवन से सेवन कैंसिल आउट हो जाएंगे आमने सामने, ये बचेगा टेन अपॉन नाइनटीन। तो इसका रेशियो ओरिजिनल कितना था, ten upon nineteen. It's as simple as that. So this was all for today. अगर आपको ये क्वेश्चंस अच्छे लगे आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, इसे शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा और ये प्रैक्टिस हमारे साथ करते चले। हमारे यूट्यूब चैनल AANKALAN को सब्सक्राइब करें और गूगल प्ले स्टोर से आप AANKALAN APP को डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आपको Telegram channel पर मिल जाएगी।